जीवन का हर रक्षण निर्णे का रक्षण होता है प्रतेख पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनुश्य से भर जाता है निर्णे का वोक्षण कृच निर्णे का युद्ड बन जाता है और मन बन जाता है युद्वूमी अस्तै निर्णे हम दुविधा का उपायए करने के लिए केवल मन को चान्त करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दॉड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्ने ले पाएगा वास्तव में शान्त मन से जब कोई निर्ने करता है तो अपने लिए सुखत भविश्य बनाता है किन्तु अपने मन को शान्त करने के लिए जब कोई निर्ने करता है तो वो विक्ति भविश्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता स्वयम विचार कीजिएगा निर्ने के क्षण में हम सदा है किसी अन्य के सुझाव तूचना मंत्रना या परामर्ष को आधार बनाते हैं और हमारे भविश्य का आधार हमारे आज दिये गए निर्ने के उपर होता है तो क्या हमारा भविश्य किसी अन्य के परामर्ष किसी अन्य के सुझाव का फल है क्या हमारा संपून जीवन किसी अन्य की बुद्धी का परिणाम क्या हमने कभी विचार किया है तब का अनुभव है कि भिन भिन लोग एक ही स्थिती में भिन भिन परामश्ट देते हैं मंदिर में खड़ा भग कहता है कि दान करना चाहिए और चोर कहता है यदि अफसर मिले तो इस मूर्ती के श्रिंगार चुराद धर्म से भरा रिदय धर्म मैं सुझाव देता है और अधर्म से भरा रिदय अधर्म का परामश्ट देता है धर्म मैं सुझाव का स्विकार ही मनुष्य को सुख की और ले जाता है किन्तु ऐसे परामश्ट का स्विकार करना कभी संभव होता है जब रिदय में धर्म कि अर्थात किसी का सुझाव अत्वा परामर्ष्ट विकार करने से पूर्व त्वयम अपने हृदय में धर्म को स्थापित करना क्या आवश्चक नहीं त्वयम विचार कीजिए कि भविष्चे के अधार पर सब आज का निर्णे लेना चाहते हैं कि भविष्चे में सुख मिले भविष्चे सुरक्षे थो ऐसे निर्णे आज लेने का प्रेट में रहता है सबका आप अपने जीवन को देखिए क्या आपके अधिक्तर निर्णे के पीछे भविष्चे का विचार नहीं होता और हो भी क्यों नआ अपने जीवन को सरल और सुक्मय बनाने का प्रैट्न करने का अधिकार सबका है पर भविश्य तो कोई नहीं जानता केवल कलपना ही की जा सकती है तो जीवन के सारे महत्वपून निर्णे कलपनाओं के आधार पर ही करते हैं हम क्या निर्णे करने का कोई तीसरा मार्ग हो सकता है विचार कीजे सारे सुखों का आधार धर्म है और वो धर्म मनुष्य के रदे में बसता है तो प्रतेक निर्णे से पूर्व स्वयम अपने रदे से ये प्रश्न वश्य पूछ लेना कि ये निर्णे स्वार्थ से जन्मा है या धर्म से क्या इतना परियाप्त नहीं भविश्य के बदले धर्म का विचार करने से क्या भविश्य अधिक सुख पूर्ण नहीं होगा स्वयम विचार कीजिए भविचार कीजिए जन्मा है बविचार कीजिए